हेलो दोस्तों, मैं Niranjan आपका दोस्त। आज आपके लिए अपने गार्डन से ये आप देख सकते हैं, ये सुंदर पत्तियों वाला एक प्लांट लेकर हम आपके सामने आए हुए हैं। तो दोस्तों, आप इसका नाम जानते ही होंगे, लेकिन फिर भी हम आपको बताते हैं, इसे poinsettia plant कहते हैं। दोस्तों, इसमें जो पत्तियों का कलर दिख रहा है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट कलर के बहुत सी वैरायटी आती हैं इसकी। हमारे पास अभी एक ही यही वैरायटी है जिसको हम लेकर आपके साथ आज आए हुए हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये पत्तियां ऐसी हैं, कुछ ये ग्रीन है। कारण क्या है कि हमारा प्लांट ये बहुत पुराना है, देखिए कितना लंबा मतलब है। क्या है कि ये बीच में ये बहुत मतलब नुकसान सहा हुआ है, ये बीच में टूटा भी है, फिर पत्तियाँ दी है। क्या हुआ कि अगले साल रेनी season में हमसे छूट गया था तो ये शौक में चला गया था प्लांट। फिर इसको हम इंडोर करके उसको ट्रीटमेंट किए, मतलब जो भी अपना देना था, और देकर इसको फिर हम बचा लिए। तो इस बार क्या हुआ कि इसमें हम खाद उद अच्छा से दिए, सब चीज़ मिलाकर। क्या है कि हमने किसी से सलाह लिया तो उन्होंने बताया, तो उन्हीं के अनुसार हमने इसकी care की। उसके बाद ये देख सकते हैं कितना अच्छा मतलब पत्तियां सुंदर सा दिख रही हैं। और इसकी कटिंग्स भी हम लगाए हुए हैं दो तीन, तो वो भी लग जाएंगी, तो वो भी हम आपको आगे दिखाएंगे। तो दोस्तों चलिए आज इसी के बारे में हम आपको care के बारे में बताते हैं कि इसका care कैसे किया जाता है, इसकी मिट्टी कैसे बनाई जाती है, इसको कितनी sunlight चाहिए, इसमें कौन-कौन सा खाद दिया जाता है, तो यही सब लेकर, और इसमें दिक्कत भी क्या आती है जिससे प्लांट आपका मर सकता है, तो यही सब आपके सामने लेकर आए हैं। तो चलिए एक एक करके सब डाउट को क्लियर करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले sunlight आपको इसमें कितनी देनी है, तो क्या है कि विंटर के समय आप इसको फुल sunlight में रखिए, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा से मतलब खिल के पत्तियां भी लाल होंगी और ग्रोथ भी अच्छा रहेगा। परंतु summer के समय में इसे आप bright light में रखिए, या जहां पर एक दो घंटे की ही धूप आती हो वहीं पर रखिए सुबह सुबह की। क्या है कि गर्मियों में बहुत ज़्यादा धूप रहती है और इसको उतनी ज़रूरत होती नहीं है। और दूसरी बात इसके बाद कि हम इसका कटिंग कैसे लगा सकते हैं वो भी हम आपको बता देते हैं। आप देख सकते हैं नीचे से ये जो भी ब्रांच मतलब दिख रहा है, क्या है कि ये जब कुछ मतलब मार्च अप्रैल के बाद ये सब पत्तियां गिर जाएंगी तो आप इसको कहीं-कहीं से कटिंग भी काट कर लगा सकते हैं नॉर्मली, और ये लग भी जाता है। कटिंग लगाने के लिए क्या है कि कोई भी जो प्लांट आप काटते हैं और उसमें से जो मिल्क जैसा वाइट वाइट निकलता है, तो क्या है कि उसको पहले कुछ देर के लिए सुखा लीजिए।
सुखाने के बाद ही उस कटिंग को लगाइए, बहुत आसानी से लग जाएगी। और कटिंग लगाने के लिए आप नॉर्मली सैंड का यूज कर सकते हैं, क्योंकि कोको पीट का आप यूज कीजिएगा तो क्या है कि इसको पानी की उतनी आवश्यकता नहीं होती है, तो ये मर भी सकता है क्योंकि उसमें मॉइस्चर हमेशा बना रहेगा। तो इसको लिए आप नॉर्मली मतलब सैंड का यूज कीजिए, रेड या वाइट कोई भी हो, उसमें यह आसानी से लग जाएगा। तो उसके बाद हम इसको मतलब अगर नया ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, प्लांट रिपोर्ट कर रहे हैं, तो इसकी मिट्टी में क्या क्या मिला के इसको रिपोर्ट करें वो जानते हैं। तो दोस्तों आप इसकी मिट्टी में नॉर्मली गार्डन सॉइल, compost और सैंड मिला लीजिए और उसमें नीम खली और बोन मिल का प्रयोग कीजिए और इसकी मिट्टी अच्छे से बना लीजिए और उसमें ये लगा दीजिए। ये आपका प्लांट बहुत अच्छा ग्रोथ करेगा और अच्छा मतलब खिल के आएगा। और दूसरी बात, इसको सितंबर अक्टूबर के समय में जब आपकी इसकी मिट्टी मतलब बना रहे हैं, आपका प्लांट लगा हुआ है ऑलरेडी, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि अच्छे तेज से इसकी मिट्टी में थोड़ी सी नीम खली, इसकी मिट्टी थोड़ी हटाकर मतलब नीम खली, गार्डन सॉइल, सीवीड गार्नियल्स के कुछ दाने या liquid फॉर्म में हो तो उसको आप पानी में मिलाकर इसमें डाल दीजिएगा। सीवीड के दाने और उसमें पोटास हल्का मिला लीजिए और सबको मिलाकर अच्छे से इसमें मिट्टी में आप, इसकी मिट्टी में आप डाल दीजिए। और उसके बाद आपको दिसंबर लास्ट या जनवरी तक अच्छे से इसकी जो पत्तियां हैं एकदम सब पूरी तरह से खिल खिल के एकदम आ जाएंगी, जो आपको फरवरी मार्च अप्रैल तक मतलब दो तीन मंथ तक आराम से रहेंगी और अच्छा दिखेंगी। तो दोस्तों उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, इसमें बीच बीच में कभी कभी मंथ में एक बार एन पी के उन्नीस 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 का भी प्रयोग कर सकते हैं, जो इसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी। और आप क्या कर सकते हैं, एन पी के उन्नीस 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 का मिट्टी में भी हाफ चम्मच हाफ चम्मच आप प्रयोग कर सकते हैं, डाल सकते हैं। उसके बाद पानी दे दीजिए। दोस्तों अब लास्ट में सबसे ज़रूरी बात जो इस प्लांट के लिए मतलब समझिए तो बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ये नहीं जानिएगा तो मेरे ही तरह आपका प्लांट भी ख़राब हो जाएगा और आप इसको बचा नहीं पाइएगा। मैं बहुत मुश्किल से इस प्लांट को बचाया हूँ। दोस्तों आप जब भी रेनी season आए तो इसको एकदम सैंड मतलब साइड में साइड में मतलब मतलब जिधर भी दीवार हो उस साइड में एकदम कर दीजिए कि इस पर बारिश का जो भी पानी हो इसमें ना आए। क्या है कि ये पानी को मतलब सहन नहीं कर सकता, ये मर जाएगा, क्योंकि इसको ज़्यादा भी पानी नहीं चाहिए और कम भी पानी नहीं चाहिए। तो ऐसे तो हम लोग अपना आराम से मिट्टी को दो इंच देखकर ही देंगे पानी कि हाँ ऊपर की मिट्टी जो ये है, देखिए अभी हमें पानी दिया हुआ है तो ये पूरा मतलब मॉइस्चर है इस पानी में, तो हम इसमें पानी नहीं देंगे। लेकिन क्या है कि बरसात तो रोज़ होने लगती है और उसके बाद इसमें हमेशा मतलब मॉइस्चर बना रहेगा, जिससे ये प्लांट आपका शौक में जाके मर भी सकता है। तो दोस्तों कोशिश करें कि बारिश में इसको या तो अंदर कहीं डाल दें जिधर मतलब bright light एकदम पूरी इसको मिले गर्मी की, लेकिन पानी का वहाँ पर बारिश का ना मिले। तो इसी कारण से आप इसको बचा सकते हैं, नहीं तो ये आपका प्लांट शौक में चला जाएगा, उसके बाद मर जाएगा, आप इसको नहीं बचा पाइएगा। तो दोस्तों यही था आज हमारा वीडियो poinsettia plant के बारे में, जिसके बारे में हमने आपको सब बताया। इसकी मिट्टी, sunlight, fertilizer, वाटरिंग जितना भी था टॉपिक हमने आपसे शेयर किया। अगर आप कुछ रह गया हो हमसे तो प्लीज़ हमें कमेंट करके उसके बारे में बताइए, हम अपने नेक्स्ट वीडियो में उसको भी लेकर आएंगे आपके लिए। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें बताइएगा, और साथ में जाते-जाते लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए थैंक्स।